EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। इस भाग में हम लोग vedic period यानी वैदिक काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं और यह क्वेश्चंस एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। और क्वेश्चंस प्रारंभ करने से पहले आप लोग EXAM21, EXAM21 channel को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को तत्काल मिल जाए। और यह क्वेश्चंस इंदिरा जीएस इंस्टीट्यूट के प्लेटफॉर्म पर भी अवेलेबल है, वहां भी आप लोग इनको प्रश्नों को देख सकते हैं। ओके, तो आइए इस सेशन के प्रश्न को हम लोग प्रारंभ करते हैं। इस भाग का फर्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद है। तो सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. इसका सही आंसर होगा ए ऋग्वेद, और यह बहुत इंपॉर्टेंट है। ऋग्वेद सबसे प्राचीन है, या ऐसे, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि ऋग्वेद सबसे पहले लिखा भी गया। ओके, अगर इसमें नवीन वेद की बात आए तो सबसे नवीन वेद अथर्ववेद आएगा, क्योंकि अथर्ववेद सबसे बाद में लिखा गया है। तो सबसे प्राचीन वेद है, इसका सही आंसर ये होगा ऋग्वेद। ओके, अगला प्रश्न है, गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. इसका सही आंसर होगा ए ऋग्वेद। ऋग्वेद में गायत्री मंत्र का उल्लेख सबसे पहले मिलता है और ऋग्वेद के तीसरे मंडल में इस गायत्री मंत्र का उल्लेख किया गया है या मिलता है या लिखा गया है। ओके, अगला प्रश्न है, संगीत के बारे में जानकारी मिलती है। संगीत के बारे में कहाँ जानकारी मिलती है, किस वेद में मिलती है? ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. तो संगीत के बारे में यानी म्यूजिक के बारे में फर्स्ट टाइम उल्लेख हमें मिलता है, जानकारी मिलती है सामवेद में। ओके, तो सामवेद में संगीत के बारे में जानकारी मिलती है या दिया गया है। ओके, और संगीत के सात सुरों के बारे में विस्तृत वर्णन सामवेद में मिलता है। अगला प्रश्न है, तंत्र मंत्र के बारे में जानकारी मिलती है। तंत्र मंत्र, जादू टोना, वशीकरण यानी विविच इत्यादि के बारे में यानी मैजिक के बारे में फर्स्ट टाइम जानकारी हमें कहाँ मिलती है? ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. तो इसका सही आंसर होगा डी अथर्ववेद में तंत्र मंत्र के बारे में जानकारी अथर्ववेद में मिलती है। ओके, अगला पॉइंट है, प्रश्न है, अगला प्रश्न है, नियोग प्रथा विद्यमान थी। नियोग प्रथा कहाँ विद्यमान थी, किस काल में? ऑप्शन ए है वैदिक काल, बी मौर्य काल, सी गुप्त काल एंड डी राजपूत काल। इसका सही आंसर है ये वैदिक काल में। और नियोग प्रथा क्या था? नियोगा सिस्टम या नियोग प्रथा, विवाहित स्त्री के पति की मृत्यु हो जाने के पश्चात वह रीमैरिज यानी पुनर्विवाह कर सकती थी अथवा विवाह नहीं भी करना चाहती थी तो भी संतान प्राप्त कर सकती थी और उसके द्वारा उत्पन्न संतान वैध माने जाते थे, लीगली संतानें होती थी। ओके, तो यह प्रथा या सिस्टम बहुत ही इंपॉर्टेंट था, यह वैदिक काल में प्रचलन में था। अगला प्रश्न है, संस्कारों की संख्या है। ऑप्शन ए है दस, बी बारह, सी चौदह एंड डी सोलह। इसका सही आंसर होगा डी सोलह। संस्कारों की संख्या कुल सोलह है। ओके, अगला प्रश्न है, वेदों को कहा जाता है। Option A Smriti, B Shruti, C Vedanta and D Gita. सही आंसर होगा बी श्रुति। श्रुति मतलब लिसनिंग, सुनना। वेदों को श्रुति भी कहा गया, अर्थात ऋषि मुनियों और उनके शिष्यों द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वेद को पहुंचाया गया, इसलिए इसे श्रुति भी कहते हैं। ओके, अगला प्रश्न है, किस वेद में आयुर्वेद का विवरण मिलता है? आयुर्वेद से तात्पर्य है मेडिसिन यानी दवाओं के बारे में जानकारी हमें किस वेद में मिलती है या मिलता है? ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. Okay, इसका सही आंसर होगा डी अथर्ववेद में। अथर्ववेद में आयुर्वेद से संबंधित जानकारी मिलती है और विभिन्न प्रकार के डिजीज यानी बीमारियों के बारे में जानकारी मिलती है और उनके इलाज से संबंधित बातें भी अथर्ववेद में बताया गया है या कहा गया है। ओके, अगला प्रश्न है, वैदिक काल में अघन्या कहा गया है। अघन्या किसे कहा गया है? ऑप्शन ए है घोड़ा यानी हॉर्स को, बी गाय यानी काऊ को, सी बैल ऑक्स को एंड डी हाथी एलिफेंट को। इसका सही आंसर होगा बी गाय को कहा गया है। काऊ को अघन्या कहा गया। अघन्या से तात्पर्य जिसे मारा न जा सके, अर्थात गाय को सबसे महत्वपूर्ण पशु के रूप में ऋग्वेद में या वैदिक काल में माना गया है। ओके, अगला प्रश्न है, है पुरुष सूक्त भाग है। पुरुष सूक्त किसका भाग है? ऑप्शन ए है Mahabharata, B Gita, C Rigveda and D Vedang. इसका सही आंसर होगा सी ऋग्वेद का। पुरुष सूक्त ऋग्वेद के दसवें मंडल में इसका उल्लेख किया गया है और इसी पुरुष सूक्त में ही चारों वर्णों का वर्णन या उल्लेख किया गया है और बताया गया है कि ब्रह्मा के मुख से ब्राह्मण, भुजा से क्षत्रिय, उदर यानी स्टमच से वैश्य एंड पैर से शूद्र वर्ण की उत्पत्ति हुई है। यानी चारों वर्णों के उत्पत्ति का विधान इसी पुरुष सूक्त में बताया गया है या दिया गया है। ओके, तो इस प्रकार पुरुष सूक्त भाग है ऋग्वेद का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? ऑप्शन ए है पाँच, बी आठ, सी नौ एंड डी दस। सही आंसर होगा डी दस। ओके, अगला प्रश्न है, परुष्णी नदी का नाम है। ऑप्शन ए सिंधु नदी, बी रावी नदी, सी चेनाब नदी एंड डी सतलज नदी। इसका सही आंसर होगा बी रावी नदी। परुष्णी नदी का नाम वैदिक काल में रावी नदी था। ओके, अगला प्रश्न है, उत्तर वैदिक काल में राजा के मंत्रिपरिषद को कहते थे। उत्तर वैदिक काल में राजा के मंत्रिपरिषद को कहते थे। ऑप्शन ए है रत्नी, बी ईशान, सी महिषी एंड डी पालागल। इसका सही आंसर होगा ए रत्नी कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में राजा के मंत्रिपरिषद को यानी काउंसिल को रत्नी कहा जाता था और इस रत्नी में कुल बारह सदस्य होते थे। अगला प्रश्न है, निष्क का उल्लेख मिलता है। निष्क का उल्लेख कहाँ मिलता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. इसका सही आंसर है ये ऋग्वेद में निष्क का उल्लेख मिलता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। ऑप्शन ए श्रेष्ठ, बी विद्वान, सी योद्धा एंड डी पुरोहित। सही आंसर है ये श्रेष्ठ। आर्य शब्द संस्कृत भाषा का शब्द है और इसका अर्थ होता है श्रेष्ठ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग अच्छे से देखिएगा। अगला प्रश्न है, पूर्व वैदिक काल का मुख्य व्यवसाय था। पूर्व वैदिक काल का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऑप्शन ए है एग्रीकल्चर यानी कृषि, कृषि, बी पशुपालन, सी व्यापार, डी कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा बी पशुपालन। पूर्व वैदिक काल का मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। ओके, अगला प्रश्न है, अयोध्या का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऑप्शन ए रामायण में, बी ऋग्वेद में, सी सामवेद में एंड डी अथर्ववेद में। इसका सही आंसर होगा डी अथर्ववेद में। अथर्ववेद में अयोध्या का फर्स्ट टाइम उल्लेख मिलता है। ओके, अगला प्रश्न है, यज्ञ का उल्लेख किस वेद में मिलता है? यह भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है। ऑप्शन ए है ऋग्वेद, बी सामवेद और सी यजुर्वेद। सही आंसर होगा सी यजुर्वेद, डी है अथर्ववेद। तो इसका सही आंसर होगा सी यजुर्वेद में यज्ञ के बारे में उल्लेख मिलता है और यज्ञों से संबंधित विधान इसी यजुर्वेद में दिया गया है। ओके, अगला प्रश्न है, पूर्व वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता थे। पूर्व वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता कौन थे? ऑप्शन ए है इंद्र, बी सूर्य, सी अग्नि, डी सोम। इसका सही आंसर होगा ए इंद्र। पूर्व वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता इंद्र थे। ओके, जिन्हें वर्षा का देवता भी कहा गया है और इन्हें पुरंदर भी कहा गया है, अर्थात दुर्गों को नष्ट करने वाले, तोड़ने वाले। ओके, इन्हें पुंडरीक भी कहा गया है, अर्थात जिनका निवास मेघ यानी बादलों में होता है। तो पूर्व वैदिक काल के महत्वपूर्ण देवता इंद्र थे। और ऋग्वेद में भगवान इंद्र का उल्लेख 250 सूक्तों में मिलता है या किया गया है। ओके, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अगला प्रश्न है, वैदिक काल की प्राचीन संस्था थी। ऑप्शन ए है सभा, बी समिति, सी विदत एंड डी रत्नी। सही आंसर होगा सी विदत। वैदिक काल की प्राचीन संस्था विदत थी। ओके, अगला प्रश्न है, बोगज कोई अभिलेख मिला है। बोगज कोई अभिलेख कहाँ मिला है? ऑप्शन ए है तुर्की में, बी ईरान में, सी अफगानिस्तान में और डी भारत में। इसका सही आंसर होगा ए तुर्की देश में बोगजगोई अभिलेख पाया गया है या मिला है। ओके, अगला प्रश्न है, गंगा नदी का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? गंगा नदी का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिला है? ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. इसका सही आंसर होगा ए ऋग्वेद में गंगा नदी का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है या मिला है। अगला प्रश्न है, किस वेद की रचना गद्य और पद्य दोनों में की गई है? ऑप्शन ए है Rigveda, B Samaveda, C Yajurveda and D Atharvaveda. सही आंसर होगा सी यजुर्वेद। यजुर्वेद की रचना गद्य और पद्य यानी प्रोज एंड पोएट्री दोनों रूपों में किया गया है। ओके, अगला प्रश्न है, बोगजकोई अभिलेख पर किस देवता का अंकन नहीं है? ऑप्शन ए है Indra, B Mitra, C Varun and D Surya. इसका सही आंसर होगा डी सूर्य। सूर्य देवता का अंकन नहीं है, जबकि इंद्र, मित्र, वरुण देवता का उल्लेख है। वैसे बोगजकोई अभिलेख पर कुल चार देवता के नाम का उल्लेख मिलता है, इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य, जबकि सूर्य देवता का उल्लेख नहीं है। ओके, अगला प्रश्न है, सामवेद का गायन करने वाले पुरोहित को कहा जाता था? ऑप्शन ए है उद्गाता, बी ब्रह्मा, सी अर्धवर्यु और डी महोक्ष। इसका सही आंसर होगा ए उद्गाता कहा जाता था। ओके, अगला प्रश्न है, वैदिक काल में कृषि योग्य भूमि को कहते थे। वैदिक काल में कृषि योग्य भूमि को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है क्षेत्र, बी अवध, सी खिल, डी उर्दर। इसका सही आंसर होगा ए क्षेत्र कहते थे। ओके, अगला प्रश्न है, कौन अंतरिक्ष के देवता नहीं है? अंतरिक्ष के देवता कौन नहीं है? ऑप्शन ए है Indra, B Marut, C Rudra and D Som. Som अंतरिक्ष के देवता नहीं है, अपितु सोम पृथ्वी के देवता हैं। ओके, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कथन सही है। ऑप्शन ए है वैदिक काल में कथन सही है कह रहा है। वैदिक काल में बाल विवाह था, बाल विवाह का प्रचलन वैदिक काल में नहीं था, तो यह सही नहीं है। वैदिक काल में स्त्री शिक्षा नहीं थी, स्त्री शिक्षा थी, यह भी गलत है, यह भी सही नहीं है। वैदिक काल में मातृ प्रधान समाज था, ये गलत है, पुरुष प्रधान समाज था, मातृ प्रधान समाज नहीं था। वैदिक काल में नियोग प्रथा का प्रचलन था, यही सही है, वैदिक काल में नियोग प्रथा का प्रचलन था। तो यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, आप इनको अच्छे से देखिए। फिर हम लोग इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ अगले भाग में मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।